Relation with the student का मतलब इस वीडियो से जानेंगे Relation with the student याने छात्र के साथ संबंद या विद्यार्थी के साथ रिष्टा इसके दो examples तेख लेते हैं The teacher has a supportive relation with the student याने शिक्षक का छात्र के साथ सहायत संबंद होता है दूसरा example Building a positive relation with the student is important for learning याने सीखने के लिए छात्र के साथ सकारात्मक संबंद बनाना महत्वपूर्ण है फिर से एक बार revise कर लेते हैं Relation with the student का मतलब छात्र के साथ संबं या विद्यार्थी के साथ रिष्टा उमीद करती हूँ आपको ये मतलब समझ आ गया होगा जमीद कर दो छात्र के साथ सकार्था संबंद प्री मतलब गल